स्वागत है बच्चों हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा नौ विज्ञान विषय की कार्य पुस्तिका उपचारात्मक शिक्षण का कार्यपत्रक नंबर उनसठ, यानी कि फिफ्टी नाइन। इस कार्यपत्रक में विषय वस्तु दी हुई है ध्वनि, अधिगम बिंदु है ध्वनि संचरण और संदर्भ है कक्षा आठ का अध्याय तेरह। प्रश्न नंबर एक है, हरि को प्रयोग करना अच्छा लगता है। उसने एक निर्वात पंप की लगी कांच की नली बड़ी बोतल ली, एक मोबाइल को बोतल में रखकर उसका ढक्कन बंद कर दिया। अब मोबाइल की घंटी बजाई एवं आवाज़ को ध्यान से सुना। अब निर्वात पंप की सहायता से बोतल की सारी हवा बाहर निकालकर बोतल को निर्वातित कर दिया। धीरे धीरे मोबाइल की घंटी की आवाज़ कम सुनाई देने लगी। हरि के प्रयोग के आधार पर निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सही उत्तर पर सही का निशान लगाइए। इसमें प्रश्न है, हरि को ध्वनि कम सुन, क्यों सुनाई दी? बोतल में वायु की कमी के कारण, मोबाइल की आवाज़ में कमी के कारण। तो इसका ए ऑप्शन उत्तर सही है, बोतल में वायु की कमी के कारण। क्योंकि बच्चों, ध्वनि को संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है और माध्यम में अगर वायु माध्यम है और उसमें कमी होती जा रही है तो ध्वनि भी की ध्वनि भी कम सुनाई देगी। दूसरा प्रश्न है, बोतल में वायु की कमी होने को क्या कहते हैं? बोतल का निर्वातित होना या बोतल का खाली होना? तो यहाँ हम विज्ञान की भाषा में बोतल का निर्वातित होना कहते हैं। ए ऑप्शन यहाँ सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर तीन है, निर्वात में ध्वनि का संचरण यानी कि ध्वनि का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना होता है, हाँ या नहीं? तो ध्वनि का निर्वात में संचरण नहीं हो सकता है, क्योंकि ध्वनि को संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है, चाहे वो वायु का माध्यम हो यानी गैसीय माध्यम हो, चाहे द्रव का माध्यम हो, चाहे ठोस का माध्यम हो। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा, नहीं। ध्वनि संचरण के लिए आवश्यक है स्थानांतरण या माध्यम, तो यहाँ उत्तर है बी माध्यम। ध्वनि संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। प्रश्न नंबर दो है, ध्वनि कंपन से बने विक्षोभ का चित्र बनाइए। यह आकृति स्थिर पानी में धीरे से कंकड़ डालने से बनी आकृति जैसी बनती है। तो हमने यहाँ पर एक चित्र बनाया है बच्चों, आप भी इस तरह से ये तरंगे जैसे ही अपन कहीं पानी में कंकर मारते हैं तो इस तरह की चारों तरफ उसकी लहरें दिखाई देती हैं, विक्षोभ दिखाई देते हैं। इसी तरह से ध्वनि के कंपन होते हैं। तो इस तरह से यह कार्यपत्रक हमारा इस चित्र के साथ कंप्लीट होता है। आगे के कार्यपत्रक देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल से। धन्यवाद।